सुल्टानपूर में बड़ी संक्या में महिलाओं ने विकास भवन को घेल लिया आरूपे की प्रधानमंत्री आवास यूजना दिलाने के नाम पर ग्राम पंचायत सेकेटरी और एटी ओ को अपरिटिफ पैसा मांग रहे थे परिवार अधिक गरीवी रेखा में होने के नाते पैसा देने में समर्थ रहे जिसके चलते आरोप के मुताबेक इनका नाम पात्रता सुची से हटा दिया गया गुदवार को समोह के रूप में पहुची महिलाओं के साथ पुरुष भी बड़ी संख्या में विकास भवन पहुचे जहां पर मौन प्रदर्शन करते हुए मुख्य विकास अधिकारी अंकुर कौशिक को ग्यापन सौपा गया ग्यापन में ये भी आरोप लगाया गया कि प्रधान स्थानिय मालती देवी के मौन समर्थन से सेकेट्री और एटियो पंचायत लगतार उत्वीडन कर रहे हैं और वास्तविक पात्रों की अंतेखी कर रहे हैं वह प्रक्रण में निदेश सिंग का कहना है कि उन पर लगाय कैसारल जाम पे बुनियाद हैं पात्रिता के आधार पर सुची में नाम हटाने की कारवाई सुनिशित की गई थी प्रदर्शनकारी महिलाओं में शीला, अमृता, योगेंदर, सुचीला, रामा, मीना देवी, सरिता देवी, रजिया बेगम, शिफकोमारी, सुदामा, राजिश्वरी, साजदा बानू, प्रमीन समेथ, अनिलोग पॉझूद रहे मुखी विकास अधिकारी अंकर कौशिक ने बताया कि सेकेटरी और साथ ही एटियो पंचायत की दरफ से पैसा लेने का मामला सामने आया है, महिदाओं का ग्यापन लेकर पूरे मामले में जाज टीम कठिट की गई है, दोशी के खिलाफ सक्स कारवाई की जाएगी, यदि प ने बतावाए गरीब तावी पिकलागा है, हम कहां पवे दस जार रुपिया, दूठी नन लड़िका लई के कहा है, जाएगी, जाएगी, यदि नन लड़िका लई के कहां जाई, सहे यहाँ सूची में नाम था पैसा नहीं दे पा रहा है इसलिए एक कार दिया आवास हम 25 साल में 25 साल से ननिहाल में हैं हमारी मौसी भी रोज भगाती रहती है हम सोचे आ जाएगा तो हम बनवा लेंगे कम से कम एक कबन तो बन जाएगा सुल्तानपूर से 944 के लिए सरफराज हमत के लिए सुल्तानपूर और अमेठी की सबसे पहले और सबसी तेज खबरे देखने के लिए सबस्क्राइब करें 944 न्यूज चैनल